नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, मेरा सभी शिक्षा मित्रों और अनुदेशकों से एक विशेष अनुरोध है कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि जब तक आप इस वीडियो को एंड तक नहीं देखेंगे तब तक आपको मेरे इस वीडियो को बनाने का मकसद समझ में नहीं आएगा। दोस्तों, शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम कार्य करने पर शिक्षकों को पुरस्कार दिया जाता है। यह पुरस्कार देश, राज्य और जिला स्तर पर होते हैं और ये पुरस्कार विशेष योगदान दे रहे शिक्षकों को प्रदान किया जाता है ताकि वो अन्य शिक्षकों के लिए एक मिसाल कायम कर सकें। इस साल देश का national teacher award Jammu Kashmir के उधमपुर के सरकारी स्कूल के अध्यापक सुनील कुमार को दिया जाएगा, जिन्होंने इस महामारी के काल में भी विद्यार्थियों की पढ़ाई न छूटे इसका ध्यान रखते हुए ऑनलाइन क्लास और सामुदायिक क्लास चलाकर पढ़ाई करवाई। हमारे अमेजिंग परिवार की पूरी टीम की तरफ से गुरुजी को नमन करते हुए बहुत बहुत बधाइयां। दोस्तों, अब हम बात करते हैं पुरस्कार के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि ये पुरस्कार शिक्षा क्षेत्र में अद्वितीय योगदान देने वाले शिक्षकों को दिया जाता है। काफी देखने समझने के बाद मुझे ये पता चला कि आज तक ये पुरस्कार किसी भी अनुदेशक और शिक्षा मित्र को नहीं मिला है। तो मन में एक सवाल आया कि 20 साल इस विभाग को देने वाले शिक्षा मित्र और 8 साल से सेवा प्रदान कर रहे अनुदेशकों ने क्या अभी तक इतना भी योगदान नहीं दिया है? एक बच्चे की शुरुआती शिक्षा उसके जीवन की नींव होती है जिस पर उसका पूरा भविष्य बनता है और सरकारी स्कूल में ये नींव भरते हैं अपने ही गांव से चयनित अभ्यर्थी जो प्राइमरी स्कूल में शिक्षा मित्र के नाम से जाने जाते हैं। एक गांव के स्कूल में शिक्षक आते हैं, ड्यूटी करते हैं और ट्रांसफर हो जाने पर दूसरे गांव और दूसरे स्कूल चले जाते हैं, मगर उस गांव के हर एक बच्चे को अपने बच्चे की तरह जानने वाला शिक्षा मित्र वहीं रहता है और उन्हें पढ़ाता है। बुनियादी शिक्षा को अच्छे से पढ़ाने और पैंतीस सौ रुपए में काम करने में 20 साल बीत गए और पता भी नहीं चला, मगर इनके कार्य को अभी तक सराहा नहीं गया। अभी तक ऐसा एक भी मौका नहीं आया जब इस सम्मान से इन्हें भी सम्मानित किया गया हो। अब हम बात करते हैं नींव भरने के बाद जूनियर हाई स्कूल में आने पर इनकी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार के द्वारा जूनियर हाई स्कूलों में अनुदेशकों की भर्ती कराई गई। इस शब्द पर ध्यान दीजिएगा, गुणवत्ता। साथ ही बच्चों की संख्या बढ़ाने और गांव के बाकी काम करने के लिए और अपने विषय में दक्षता रखने के बाद भी अनुदेशकों ने अन्य विषयों में पढ़ाते हुए सात साल लगातार इस विभाग को दिए। अपनी इन सेवाओं के बावजूद भी और बच्चों की बुनियादी शिक्षा को और मजबूत करने के बावजूद भी अनुदेशकों को भी अभी तक इस सम्मान से नहीं नवाजा गया। अब सवाल ये है, क्या ये सम्मान अपने कार्य से ज्यादा वेतन के मानक पर आधारित होता है? सवाल बड़ा है मगर सोचने वाला है। अनुदेशक और शिक्षा मित्र किसी भी तरीके से किसी से भी कम नहीं है, ना ही पढ़ाने में और ना ही कार्य प्रणाली में। तो फिर इन्हें ये सम्मान अभी तक क्यों नहीं दिया गया? इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।